आएगा सारा से तिला अरे पहले मनायो सारा से तिला रे।
सोहबत सितारों के संग की इस यात्रा में अगले पड़ाव में आपको लेते हुए चलता हूँ। Ek Potlee Ret Ki एवं वाईपीपी के इस यूट्यूब चैनल में आप सबका अभिनंदन करते हैं, स्वागत करते हैं। मैं आप सब लोगों को जिंदाबाद करते हुए जय जोहार, सलाम। आ आज मैं जिस कहानी को पढ़ने के लिए कोशिश कर रहा हूँ, यह जीवन के अनुभवों से जुड़ी हुई कहानी है। पूर्णिया सदर प्रखंड में कोढ़ेली गांव नामक गांव में एक अध्यापक थे। वहाँ घर्रा नाम का एक अशिक्षित युवक था। वह नौजवान बहुत स्वस्थ और परिश्रमी था। उसकी आंखों में खराबी आ गई। पूर्णिया के डॉक्टरों से चिकित्सा करवाने पर बहुत लाभ हो रहा था। आशा थी कि धीरे-धीरे आंख अच्छी हो जाएगी। एक दिन उसने मुझसे पच्चीस रुपये उधार मांगे। मैंने पूछा, रुपये का क्या करोगे? उसने कहा, हमारे घर पर पंडा जी आए हैं, वे पूजा कर देंगे तो मेरी आंखें जल्दी अच्छी हो जाएंगी। पूजा और दक्षिणा आदि में पचास रुपये खर्च बताते हैं। आप पच्चीस रुपये दे दीजिए और बाकी के रुपये मेरे घर में रखे हैं। मैंने कहा, मैं रुपये दे सकता हूं पर दवाई के लिए तब दूंगा। पंडे ठग होते हैं, उनके फेर में मत पड़ो। वो नहीं माना, मांग करता ही रहा। मैंने कहा, चलो देखें कौन पंडे हैं। मैंने देखा कि दो पंडे उसके आंगन में खाट पर बैठे उसके माँ-बाप को समझा रहे थे कि पूजा कराए बिना दवाई से लाभ नहीं होगा। मैंने उन पंडों को डांट फटकार कर वहां से भगाने की कोशिश की, पर वे डटे रहे और गांव के कुछ लोग भी उनके ही पक्ष में बोलने लगे। मैं हार मानकर स्कूल चला गया। पंडों ने पूजा कराई, पता चला कि पैंतीस रुपये नगद और उनतीस रुपये के सामान ले गए। वे इकतीस गोल मिर्च दे गए और कह दिया कि पानी वाले घड़े के नीचे सभी मिर्च रख देना, जैसे जैसे मिर्च गलेगी वैसे वैसे ही आंख की बीमारी दूर होती जाएगी। दवाई खाना और लगाना बंद करवा दिया। पंद्रह रुपये की मांग और की गई थी जो दस दिन बाद लेने के लिए आने वाले थे। घर्रा की आंखों में जो दवाई से लाभ हुआ था उसका असर भी जाता रहा और उसकी आंखें और खराब होने लगी। आठ दिन पश्चात दिखाई भी नहीं पड़ता।
पंडा जी दस दिन पश्चात आए और बाकी रकम पंद्रह रुपए की मांग की। लोगों ने कहा कि आंख तो और खराब हो गई है, आप क्या और कैसे पूजा किए? पंडों ने बड़े हर्षपूर्वक कहा, हाँ ठीक ही तो हुआ है। घड़े के नीचे रखी मिर्च पहले पानी से भिगाने पर फूलेगी, तब न गलेगी। अभी मिर्च फूल कर फैल गई होगी, इसलिए बीमारी भी फैल गई है। मिर्च नष्ट हो जाएगी तो बीमारी भी नष्ट होगी, यानी छूट जाएगी। जब गल पचकर मिर्च का नामो निशान मिट जाएगा तो आंखें बिल्कुल स्वस्थ हो जाएंगी। आप लोग विश्वास रखिए और बाकी पंद्रह रुपये दे दीजिए। अंधविश्वासी लोगों ने उस दिन भी पंडों को भोजन करवाया और बाकी रकम भी दी। सात दिन पश्चात जब बीमारी बहुत बढ़ गई, आंख से बिल्कुल दिखाई नहीं देने लगा, तब वह मेरे समझाने पर डॉक्टर के यहाँ पहुंचा। लगातार चिकित्सा नहीं चलाने के कारण डॉक्टर बहुत नाराज हुए और चिकित्सा पुनः प्रारंभ हुई। घर्रा को घर्रा को बहुत दिनों तक चिकित्सा करानी पड़ी और खर्च भी बहुत हुआ, तब जाकर उसकी आंखें ठीक हो गई। वे पंडे हर एक साल धान कटने के वक्त उस गांव में आया करते थे, पर उसके दूसरे साल आसपास के गांव में घूमते रहे, वहां नहीं आए। दूसरे पंडा द्वारा पता चला कि वे पंडे अमुक गांव में डेरा रखे हैं और मंगनी करते फिरते हैं। घर्रा वहीं पहुंचा और उनकी अच्छी तरह पिटाई की। वहां के लोगों ने भी साथ दिया। लोग कहते थे कि पंडा जी इस पर मंगल ग्रह सवार हो गया है। ये अंधविश्वास, इसको समझने की जरूरत है। आज जब दलित विमर्श बहुत जोरों पर है और तमाम अपनी अस्मिता की लड़ाई लड़ रहा है और अपने बोध को भी, अपने ज्ञान के साथ भी सामने खड़ा है, तो इस तरह के अंधविश्वासों के पीछे ना पड़े। डॉक्टर छेदी पंडित, जिन्होंने दलित विमर्श के लिए बहुत अलग-अलग तरह से कुछ कहानियां लिखी, कुछ दोहे लिखे और उन्होंने कोशिश की कि लोग समझा करें ताकि दलित वर्ग इस मूर्खतापूर्ण चातुर्य कथाओं के फेर में ना पड़े। वो कहते हैं कि बारह राशि जानिए द्विज के बारह खेत, बिना खाद जल बीज के फसल सदा ही दे। तो मैं आपसे निवेदन करता हूं कि वाईपीपी के और Ek Potlee Ret के इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इसको लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद आप सब लोगों का इसको सुनने के लिए। साथ ही आप सब लोगों को बहुत बहुत आमंत्रित करते हैं अगले अंक के लिए अपने सुझाव देने के लिए।
से तिलहार। अरे।